हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फर्स्ट टाइम विजिट किया है जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। उसी के साथ साथ FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन क्लिक करके ऑल सिलेक्ट करके रख लेना। चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो चलिए फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। दोस्तों सबसे पहले तो मुझे बहुत बड़ा सरप्राइज लगा कि कल लेट नाइट बिलीव मी इतने सारे लोग यहाँ पे जगे हुए थे, मतलब सोचा भी नहीं था, राइट। मतलब इतना लेट वीडियो यहाँ पे आया था एंड स्टिल मतलब अच्छा लगा। मतलब मार्केट के प्रति अगर मैं बात करूँ तो अगर मैं खुद का ही अगर मैं पाँच दस साल पहले की अगर मैं ब-, मतलब सोच कर देखूँ मार्केट के प्रति रिटेल इन्वेस्टर का इंटरेस्ट, तो मतलब कोई बात भी नहीं करता था। एंड अभी की अगर हम लोग बात करें तो बहुत अच्छा लगता है कि इस प्रकार से रिस्पॉन्स देखने को मिल जाता है कि लोग अभी मार्केट के प्रति क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है ये देखने की कोशिश करते हैं। ठीक है, हर चीज़ ऐसा नहीं होता कि कल अगर आप मार्केट देखते तो कोई पैसों की बारिश हो जाती है, ऐसा तो कुछ नहीं था। बट स्टिल बहुत अच्छा लगता है कि आप इन चीज़ों के बारे में जानने की कोशिश कर रहे हैं। सो ज़बरदस्त लगा कल मुझे, मतलब मैं लिटरली कल जब देखा कि इतने सारे लोग यहाँ पे एक्टिव है देखने के लिए कि क्या चल रहा है अमेरिकन बाज़ार में भी, सो बहुत अच्छा लगा। तो लिटरली बहुत अच्छी बात है। मतलब ये जो बोलते हैं ना कि आने वाले समय में इंडियन मार्केट के प्रति जो पॉजिटिविटी है ये ज़बरदस्त बढ़ने वाली है। जितना आप इंटरेस्ट दिखाओगे एंड ऐसे माहौल में आपको पता ही है ये बहुत वर्स्ट माहौल होता है, बहुत ही बोरिंग टाइप का, इसमें इसमें लोग क्विट कर जाते, फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं। ऐसे माहौल में भी आप इंटरेस्ट दिखा रहे हो तो बहुत बढ़िया बात है। मतलब इस माहौल में जो टिक गया ना वो टिक गया। ठीक है, एनीवेज चलो स्टार्ट कर लेते हैं आज के दिन के मार्केट की बात करें। बहुत सारी चीज़ों को कवर करना है। सबसे पहले कुछ फॉर्मेलिटीज ही करेंगे। अभी ऐसे ऊपर ऊपर से मार्केट देखेंगे तो लगेगा ठीक है हाफ परसेंट गिरा, इसमें कौन सी नई बात है, बट थोड़ा ड्रामा तो आज भी चल रहा है। मतलब ये इंडेक्स लेवल पे ड्रामा चल रहा है। एंड सबसे बड़ी सरप्राइजिंग बात यही थी कि जहाँ से ओपन हुआ राइट, उसको कट करके नीचे चला गया बाजार, राइट। ये बिल्कुल भी अच्छा संकेत नहीं होता है, बहुत ही, अ, ज़्यादा बेरिश व्यू यहाँ पे होता है, राइट। तो ऐसा क्यों हुआ तो हर किसी को पता ही है, वो भी मैं आप लोगों को बता ही दूंगा, जस्ट अ फॉर्मेलिटी है। निफ्टी के भी सेम वही चीज़ हम लोग को देखने को मिली, गैप डाउन देखने को मिला। अमेरिकन बाजार में जिस प्रकार की चीज़ें देखने को मिले उस प्रकार से ही सारी चीज़ें चल रही थी। एंड उसके बाद बहुत अच्छी रिकवरी यहाँ पे आई थी, बट अगेन सेम वही चीज़ हम लोग को रिपीट होते हुए देखने को यहाँ पे मिली है। सो अमेरिकन बाजार की बात करें, ज़्यादा फोकस इसी के ऊपर यहाँ पे था कल के दिन। हम कह सकते हैं, अ, शुरुआत जो था बिल्कुल साठ सत्तर पॉइंट्स के आसपास बाजार प्लस माइनस चल रहा था। देन सडनली एक ज़बरदस्त, अ, खबर हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल गई। पार्ट वन पार्ट टू के हिसाब से मैंने आप लोगों को बताया था। फिर तेज़ी, एंड जैसे मैंने आप लोगों को उस वीडियो में भी बताया कल का वीडियो कि वो पार्ट वन ही मैं कवर कर रहा हूँ, पार्ट टू तो असली मज़ा दिखाने वाला है। एंड उसी चीज़ के चलते हम लोग को कुछ गिरावटें यहाँ पे देखने को मिली है, कुछ सरप्राइजिंग फैक्टर्स भी यहाँ पे हुए हैं, उसको भी मैं ज़रूर कवर यहाँ पे करूँगा। तो कोई जल्दबाजी नहीं करनी है, हर चीज़ को अच्छी तरीके से यहाँ पे जानना है। तो आप देख सकते हैं अमेरिकन बाजार जो क्लोज हुआ है वो गिरावट के साथ ही हम लोग को क्लोज होते हुए देखने को यहाँ पे मिला था। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो अमेरिकन बाजार का फ्यूचर, यस फ्यूचर की भी अगर हम लोग बात करें तो ज़बरदस्त हम लोग को कल के दिन एक्टिविटीज़ देखने को मिली। मतलब थोड़ा सा इसके लिए मुझे कैंडल स्टिक्स ओपन करना पड़ेगा। तो देखिए ये है अमेरिकन बाजार कल के दिन की बात करें तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, शुरुआत यहाँ से हुई थी, कहाँ, कहाँ पे गया ये देखिए, राइट। सबसे पहले तो यहीं पे वो डिसीजन आया था, इसके चलते थोड़ा सा हरा चार्ट पैटर्न बना, उसके बाद थोड़ा सा इंतज़ार करते कि Powell जी यहाँ पे क्या बोलेंगे, राइट। एंड उसके बाद जो जहाँ से वो भागा था उसको तोड़कर वो नीचे चला गया। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे हो ही रही थी। एंड अमेरिकन बाजार कितना गिरा, 530 पॉइंट्स, लगभग डेढ़ परसेंट। देन अगर हम लोग बात करें दोस्तों अमेरिकन बाजार का फ्यूचर, यस फ्यूचर में आप लोगों ने चेक किया होगा कि नहीं मुझे नहीं पता, बट मैंने इसको ज़रूर चेक किया था कि अमेरिकन बाजार क्लोज हो जाने के बाद, यस आप बहुत अच्छी तरीके से सुन लेना, अमेरिकन बाजार क्लोज हो जाने के बाद हम लोग को फ्यूचर में ज़बरदस्त रिकवरी देखने को मिली थी। मतलब अमेरिकन बाजार अगर आप चेक करोगे ना तो ऐसे बत्तीस हज़ार के आसपास ये देखिए हम लोग को क्लोज होते हुए देखने को मिला, ये तो आज सात बजे के आसपास ही हम लोग को खुलते हुए देखने को मिलेगा। बट फ्यूचर में जो था दोस्तों, बाद में निचले स्तर से रिकवरी आई, राइट, लगभग 200-250 पॉइंट की रिकवरी, आप ऐसा भी बोल सकते हो, बहुत नीचे था, जो कि आप ये देखिए विटनेस भी कर सकते हैं। अमेरिकन बाजार यहाँ पे क्लोज हुआ, उसके बाद ये थोड़ा सा हम लोग को कम बैक करते हुए देखने को मिला। इस प्रकार की बहुत सारी चीज़ें कल के दिन हम लोग को यहाँ पे देखने को मिली थी। तो ठीक है, ये तो चार्ट पैटर्न के ऊपर के तो रिएक्शन है, तो ये रिएक्शन हुए क्यों, तो उसके पीछे के ही रीज़न को अभी हम लोग कवर कर लेते हैं। सो निफ्टी ठीक है, ऑलरेडी हम लोग कवर कर चुके हैं, बट वॉलेटिलिटी देखिए दोस्तों, ये कोई शेयर नहीं है, ये पूरा एक इंडेक्स है, इंडेक्स, राइट। इसमें कितने सारे शेयर्स होते हैं, मतलब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कितनी भयंकर वॉलेटिलिटी है बाजार में। सो पार्ट वन जैसे मैंने आप लोगों को कहा था वो तो कल ही हम लोगों ने कवर किया था, कौन सा, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। 25 बेसिस पॉइंट का Rate Hike कर लिया fed ने, तो उससे रिलेटेड पॉजिटिविटी थोड़ा बहुत देखने को मिली। पॉजिटिविटी क्यों रही, क्योंकि अगर 50 अगर हो जाता तो वही चार्ट उल्टा रहता, जितना हम लोग को वो हरा बार देखने को मिला था ना ऊपर जो भागा था, राइट, मैं थोड़ा सा इसको दिखा दूँ, ये वाला, राइट, ये 25 का ही बदौलत हम लोग को ये चीज़ें देखने को मिला बेसिस पॉइंट से रिलेटेड। अगर ये 50 होता ना तो ऐसा ये उल्टा बन जाता, राइट। तो ठीक है, ये कल हम लोग को पार्ट वन में देखने को मिला था। देन पार्ट टू की अगर बात करें, राइट, Powell जी की कमेंट्री साढ़े बारह बज गए थे, सारी चीज़ें, प्लस उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी चल रही थी, बहुत सारे उनको सवाल भी पूछे गए थे, उनके जवाब भी Powell जी ने यहाँ पे दिए। एंड उसी से रिलेटेड अभी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपके सामने यहाँ पे रखना चाहूँगा। सबसे पहले दोस्तों एक बात मैं बताऊँ, कल Powell जी मतलब देखा गया तो कॉन्फिडेंट बहुत थे। कॉन्फिडेंट मतलब वो वैसे ही मेंटली प्रिपेयर थे कि उनको बहुत टफ सवाल पूछे गए, बट उन्होंने एकदम रोक ठोक जवाब देना बोलते हैं ना, वैसी चीज़ें यहाँ पे की। सबसे पहले अगर मैं इसमें से एकदम एक मेन पॉइंट की अगर मैं बात करूँ ना, तो फिलहाल की जो बैंकिंग सिस्टम से रिलेटेड जो वहाँ पे जो हड़कंप मचा हुआ है ना, जो छोटे-छोटे banks, रीजनल banks में जो भूकंप देखने को मिल रहा है, तो इसके चलते इन्होंने अपना जो विजन है, राइट, जो उन्होंने पहले जो बात बोली थी, हाँ, उसको उन्होंने चेंज नहीं किया। मतलब दबाव देखने को नहीं मिला Powell जी के ऊपर कि बैंक सिस्टम ऐसा कोलैप्स यहाँ पे हो रहा है, छोटे banks दिक्कतें में देखने को मिले, तो अपने स्टेटमेंट्स को उन्होंने चेंज नहीं किया। मतलब अभी कुछ कुछ चीज़ें जैसे कि उनको पूछा गया सर आपका इन्फ्लेशन का टारगेट क्या है, तो उन्होंने बोल दिया दो परसेंट पहले ही बताया था ना, वही है, दो परसेंट का ही टारगेट है। प्लस उनको ये भी सवाल पूछा गया what about the rate cuts, तो उन्होंने सीधा बोल दिया कि अभी ये उन्होंने बोला है, पता नहीं अभी आगे सिचुएशन कैसी रहेगी, उसके हिसाब से यू टर्न भी लिया जा सकता है, इसके पहले भी हम लोगों ने देखे हैं, तो ठीक है। तो उन्होंने इतना तो बोल दिया कि 2023 में तो रेट कट तो भूल ही जाइए। ये मतलब उन्होंने इस प्रकार की चीज़ें यहाँ पे बताई है। इनफैक्ट उन्होंने ये भी बोल दिया है कि आने वाले समय में भी वो क्या यहाँ पे करने वाले हैं, Rate Hike कर सकते हैं। नो डाउट सिचुएशन के हिसाब से चलना पड़ता है, बट उन्होंने अपनी पुरानी बातों को ही कंटिन्यू रखा। मार्केट थोड़ा एक्सपेक्ट कर रहा था कि जिस प्रकार से सिस्टम में जो चीज़ें चल रही है बैंकिंग सिस्टम अमेरिका में, थोड़े से पॉवेल जी यहाँ पे नरम पड़ सकते हैं, बट बिलीव मी ऐसा कुछ भी हम लोग को देखने को यहाँ पे नहीं मिला। देन रिसेशन से रिलेटेड भी चीज़ों को पूछा गया तो उन्होंने बताया देखिए डेटा जिस प्रकार से है उस हिसाब से तो फिलहाल तो चीज़ें नॉर्मल ही देखने को मिल रही है। फ्यूचर में रिसेशन होगा कि नहीं, तो उन्होंने डेफिनेटली बोला फ्यूचर में होगा, वो कैसे मैं बताऊं, तो डोंट नो करके उन्होंने साफ शब्दों में मना कर दिया। तो ये सारी चीज़ें हम लोग को कल के दिन यहाँ पे देखने को मिली थी। मतलब अगर ओवरऑल अगर हम लोग बात करें, जो बोलते हैं ना हॉकी स्टैंड जो उनका रहता था पहले, जो वैसे जो बोलते थे वैसे ही चीज़ें हम लोग को देखने को मिली। कोई उन्होंने बदलाव यहाँ पे नहीं किया, जो भी बैंकिंग सिस्टम में चीज़ें चल रही है उससे रिलेटेड, जो कि मार्केट थोड़ा एक्सपेक्ट यहाँ पे कर रहा था, राइट। मतलब एकदम बोल्ड रह के उन्होंने सीधी सीधी बातें यहाँ पे बोल दी, कोई अपनी चीज़ों में चेंज यहाँ पे नहीं किया। देन दोस्तों थोड़ा सा सरप्राइज बाजार में हम लोग को देखने को मिल गया। सरप्राइज किस चीज़ से रिलेटेड, तो इनको तो आप अच्छी तरीके से आप जानते होंगे, एंड अगर नहीं जानते तो चलिए थोड़ा सा इनके बारे में जान लेते हैं। जेनेट येलेन जी की मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ। सो अगर पुरानी इसकी अगर हम लोग बात करें तो ये भी fed के चेयर यहाँ पे हम लोग को रहते हुए देखने को मिली थी। फिलहाल की अगर हम लोग बात करें तो ये ट्रेजरी की सेक्रेटरी है, मतलब यूएस की अगर हम लोग बात करें तो, राइट। सो जब Powell जी का अ, अ, मतलब बोलते हैं ना कि बयान यहाँ पे चल रहा था, प्रेस कॉन्फ्रेंस यहाँ पे चल रहे थे, तभी जेनेट येलेन जी का हम लोगों को वहाँ के जो संसद है वहाँ पे एक स्टेटमेंट देखने को मिल गया। एंड इसके बदौलत हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं, देखिए मार्केट में किधर से भी कुछ भी चीज़ें यहाँ पे होती रहती है वो, एंड वहाँ से हम लोगों को स्ट्रॉन्ग रिएक्शंस देखने को मिल गए। सो जेनेट येलेन जी की अगर हम लोग बात करें, राइट, तो पहले तो उन्होंने बताया था कि अ, अमेरिका की जो बैंकिंग सिस्टम है वो स्ट्रॉन्ग है, कोई डरने की ज़रूरत नहीं है, लोगों का पैसा सुरक्षित है, डिपॉजिटर्स का पैसा सुरक्षित है। ये हाल ही में दो तीन दिन पहले की उन्होंने ये सारी चीज़ें यहाँ पे बोली थी। देन दोस्तों एक ऐसा मुद्दा था जिसको बार बार यहाँ पे पूछा जा रहा था, एंड उससे रिलेटेड ये जो पॉइंट उन्होंने बोला माइट भी ये एक one of the major reason हो सकता है जिसके चलते बाजार में हम लोग को अमेरिकन बाजार में यहाँ पे मतलब गिरावटें ज़्यादा एग्रेसिवली होते हुए देखने को मिली। कौन सी चीज़ से रिलेटेड, तो अमेरिका में अभी क्या चल रहा है, एक ही चीज़ चल रही है कि बैंकिंग सिस्टम के ऊपर लोगों का भरोसा है कि नहीं, उस चीज़ से रिलेटेड हम लोग को चीज़ें देखने को मिल रही है। खास करके छोटे banks, बड़े banks को कुछ नहीं होता है, उनके पास बहुत पैसा होता है। सो एक चीज़ की बार बार डिमांड यहाँ पे हो रही थी। अ, इसको अगर मैं शॉर्ट फॉर्म में बोल दूँ तो क्या था शायद से वो universal depositors insurance scheme, yes UDIS की अगर हम लोग बात करें, ये बार बार बताया जा रहा था कि डिपॉजिटर्स को इंश्योरेंस यहाँ पे प्रोवाइड किया जाए करके। सो दोस्तों कल के दिन की अगर हम लोग बात करें, उन्होंने सीधी सीधी ये बात संसद में ऑन रिकॉर्ड मना कर दी। आप चेक कर सकते हैं, Yellen says not considering blanket insurance for all US bank deposits.
तो ये बात जैसे उन्होंने बोल दी तो डेफिनेटली जो बाकी के जो छोटे छोटे banks हैं उनके लिए तो ये बुरी बात यहाँ पे रहेगी रहेगी। तो इसलिए सबसे पहले तो हम लोगों ने फर्स्ट रिपब्लिक बैंक को ही देखा। अभी आप ऊपर से देखोगे तो लगेगा ठीक है ये तो वैसे भी 25-30 परसेंट गिरता ही है, बट ये यूजुअली कल के दिन गिरा नहीं था, बिल्कुल पॉइंट पे चल रहा था। बट जैसे येलन जी का स्टेटमेंट देखने को मिला आखिरी क्षण के ऊपर, हम कह सकते हैं, सो आप देख सकते हैं फटाफट हम लोग को यहाँ पे टक टक करके ऐसी गिरावट देखने को यहाँ पे मिल गई। सो बेसिकली अगर हम लोग बात करें तो कल के दिन यहाँ पे Powell जी के ऊपर सब लोगों का फोकस था, बट येलन जी ने जो बात यहाँ पे बोल दी वो हम लोग को थोड़ी सी आउट ऑफ सिलेबस यहाँ पे देखने को मिली थी। बहुत सारे लोगों का ये भी मानना था, उन्होंने ऐसे कुछ चीज़ें बोलने की जरूरत नहीं, उन्होंने बोला था कि banks को अगर ज़रूरत पड़ेगी तो वो पैसा प्रोवाइड करेंगे, सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे, बट ये जो इंश्योरेंस वाली जो बातें हैं, राइट, उन्होंने साफ साफ मतलब स्पष्ट शब्दों में ही बोल दिया कि जो ये लोग सपने देख रहे हैं कि बैंकिंग में जो आप लोगों का डिपॉजिट्स है, राइट, एक लिमिट्स रहते हैं, उसके हिसाब से हम आपको सेफ्टी प्रोवाइड करेंगे, तो ऐसा कुछ भी होने वाला यहाँ पे नहीं है। कभी-कभी कुछ हद, मतलब देखा गया बात कड़वी है बट थोड़ी सी सच भी है, राइट, क्योंकि अगर आप इंश्योरेंस प्रोवाइड यहाँ पे कर दोगे बड़े स्तर के ऊपर तो लोग तो बिंदास मतलब जहाँ पे इंटरेस्ट ज़्यादा मिलेगा वहीं पे तो सीधा पैसा लेकर घुस जाएंगे। अभी चलो इतना समझने के लिए हम इंडिया के ऊपर ही आ जाते हैं। अभी इंडिया में आपको पता ही है हमारा इंश्योरेंस कितना है banks में, अगर आप डिपॉजिट रखते हो तो, राइट, पाँच लाख, पहले एक लाख के आसपास था, अभी पाँच लाख किया। इस सरकार की अगर हम लोग बात करें, कुछ मतलब बोलते हैं ना अच्छी अच्छी चीज़ें होती है, उसमें से ये एक बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ थी। तो अब आप लोगों ने देखा भी होगा बहुत सारे लोग क्या करते हैं, पाँच लाख की यहाँ पे एफडी कर लेते हैं रिस्की बैंक में भी, राइट, खास करके स्मॉल फाइनेंस बैंक में भी, क्योंकि उनमें देखा गया तो ज़्यादा इंटरेस्ट हम लोग को मिलता है एंड मल्टीपल ये चीज़ें वो करते हैं। क्यों? क्योंकि अगर कल वो बैंक डूब भी गई तो चलिए पाँच लाख तो हमारा सिक्योर्ड है, राइट। तो इस प्रकार की चीज़ें हम लोग को देखने को मिल जाती है। तो वही चीज़ें बहुत सारे लोग अमेरिका में भी एक्सपेक्ट लेकर यहाँ पे चल रहे थे कि ऐसा कुछ यहाँ पे होगा, तो येलन जी ने तो सीधा सीधा यहाँ पे मना ही कर दिया। तो यही चीज़ें हम लोग को कल देखने को यहाँ पे मिली थी। इसके चलते बाजार हम लोग को नाराज़ होते हुए देखने को मिला। देन दोस्तों अगर हम लोग बात करेंगे बॉन्ड मार्केट, यस, अगर आप बॉन्ड मार्केट को भी थोड़ा सा ऊपर ऊपर से ट्रैक करते हो तो आपने देखा होगा कि रेट हम लोग को हाइक होते हुए देखने को मिले एंड बॉन्ड मार्केट उसके बाद हम लोग को यहाँ पे थोड़ा सा लाल निशान में देखने को यहाँ पे मिल रहा है। मतलब अगर मैं इसका ओवरऑल कंक्लूजन निकालूँ ना बॉन्ड मार्केट का, अमेरिका के दो साल का भी एंड अगर दस साल के भी अगर हम लोग इससे बात करें तो, तो बॉन्ड मार्केट दोस्तों ये एक्सपेक्ट कर रहा है, जो Powell जी ने बोला है ना उसके विपरीत वो एक्सपेक्ट कर रहा है। Powell जी ने क्या बोला, 2023 में रेट कट नहीं होगा, बट बॉन्ड मार्केट ने जिस प्रकार से रिएक्शन दिखाया है, बॉन्ड मार्केट ये एक्सपेक्ट करता है कि रेट कट उनको करना पड़ेगा। ये इस प्रकार की चीज़ें हम लोग को मतलब बोलते हैं ना जो सिग्नल है उस हिसाब से हम लोग को ये सारी चीज़ें देखने को यहाँ पे मिली है। सो इस प्रकार की हलचलें अमेरिकन बाजार में कल के दिन एक ही दिन में हम लोग को कल के दिन यहाँ पे देखने को मिली थी। बहुत सारी कुछ चीज़ें हम लोग को सीखने को यहाँ पे मिली थी। सो इसी चीज़ का अगर हम लोग प्रभाव की बात करें तो अमेरिकन बाजार में कल ज़बरदस्त डिस्टर्बेंस देखने को मिला एंड वही चीज़ का अगर हम लोग इंपैक्ट की बात करें तो हमारे इंडियन मार्केट के ऊपर भी आप वॉलेटिलिटी देख सकते हो। अभी अमेरिकन बाजार के फ्यूचर में भी टॉप लेवल से अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली है। इसी चीज़ के चलते ये जो गिरावट है ना दोस्तों, राइट, इतना extreme up and extreme down क्यों हो रहा है, इसी चीज़ के चलते हो रहा है कि अमेरिकन बाजार का फ्यूचर सडनली हम लोग को जोरदार गिरते हुए देखने को मिला, तो इसीलिए हमारा निफ्टी भी हम लोग को टॉप लेवल से सडनली नीचे जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है।
सो, इसी चीज़ को थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे अमेरिकन बाजार का जो फ्यूचर है उसको थोड़ा सा कैंडल स्टिक में मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। मतलब पाँच मिनट का ये देखिए बिल्कुल टॉप लेवल पे चल रहा था फ्यूचर, देन जिस प्रकार से वो नीचे हम लोग को आते हुए देखने को यहाँ पे मिला है, इसी चीज़ से रिलेटेड हम यहाँ पे कह सकते हैं जो निफ्टी भी है हम लोग को ऐसा ही नीचे आते हुए देखने को मिला है। सो पूरा कंट्रोल हम लोग कह सकते हैं कि विदेश के बाजार में क्या चल रहा है, इसी के चलते ये एक्सट्रीम हम लोग को प्लस माइनस वाला खेल देखने को यहाँ पे मिल चुका है। सो ठीक है, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे सारे यहाँ पे मैंने कवर कर लिए, बट जाते आते आप सभी लोगों को पता ही है इस चैनल से रिलेटेड हम लोग एक मज़ेदार क्या चीज़ खेलते हैं, यस कि आज के अगर मतलब ये सारा ड्रामा जो देखने को मिल रहा है इसका प्लेयर ऑफ द मैच किसको देने का, जिसको हम लोग मैन ऑफ द मैच भी कभी-कभी बोलते हैं। सो अभी इस वक्त की अगर हम लोग बात करें तो ये मैन ऑफ द मैच या फिर वुमेन ऑफ द मैच आप बोल सकते हो, प्लेयर ऑफ द मैच बोल सकते हैं, तो Janet Yellen जी को यहाँ पे जाना चाहिए, राइट। उनका जो स्टेटमेंट था यहाँ पे कि यूनिवर्सल इंश्योरेंस आपको चाहिए, वो ब्लैंकेट इंश्योरेंस, ऐसा कुछ होने वाला है नहीं, सपने देखना छोड़ दो। तो इसी चीज़ के चलते हम लोग कह सकते हैं वहाँ के जो छोटे banks है उनमें हम लोग को पैनिक वापस कंटिन्यू होते हुए देखने को मिला। इसी चीज़ का सारा जो प्रेशर है वो अमेरिकन बाजार के ऊपर आया एंड सो ऑन जो चीज़ें यहाँ पे हुई है वो हम लोगों ने यहाँ पे देख ली है। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, बहुत सारी नई नई चीज़ें आप लोगों को सीखने को यहाँ पे मिली होगी। अगर आप पहली बार अगर विजिट कर रहे हो तो थोड़ा सा आप लोगों को हजम करने के लिए टाइम लगेगा, बट इसको अगर आप रिपीटेड मोड में देखते रहोगे ना, हर दो महीने में ये चीज़ें होती रहती है, तो फिर आपको एक पैटर्न समझ में आ जाता है, राइट। सो आशा करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आएगा तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में पच्चीस वीडियो के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया प्रॉपर्ली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे ताकि आप शेयर मार्केट को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।